शहर में corona काल में घर टैक्स 50 प्रतिशत माफ करवाने के लिए मनसे ने नगर पालिका मुख्याधिकारी इन्हें ज्ञापन सौंप कर मांग की है। शहर में corona काल में राज्य सरकार ने लगाए निर्बंध से सामान्य जनता और छोटे बड़े व्यवसायिकों ने कठोरता से पालन किया, किंतु इसमें सामान्य जनता और वो छोटे बड़े व्यवसायिकों का बड़े प्रमाण में नुकसान हुआ।
corona संकट में सामान्य नागरिकों को भी काम नहीं मिल रहा था। नगर पालिका प्रशासन ने निर्धारित समय में दुकानें शुरू करना और बंद करने से दुकानदार व ग्राहकों में व्यापार के लिए समय देना संभव नहीं हुआ, जिस वजह से धंधे पर प्रतिकूल असर हुआ। इस विकट परिस्थिति में नगर पालिका प्रशासन ने घर टैक्स कम करके उसी प्रकार शहर के प्रत्येक वार्ड के घर घर तक घंटा गाड़ी हर रोज दिखाने की मांग भी की गई है। घंटा गाड़ी के टैक्स में की गई पाँच प्रतिशत की बढ़त भी पूरी तरह कम करने की मांग की गई है। इसी के साथ एक साल से स्कूल बंद है, लेकिन उस पर भी शिक्षा टैक्स लिया जा रहा है। जब स्कूल बंद हो तो उस पर टैक्स क्यों लिया जा रहा है? ये शिक्षण कर भी कम किए जाने की मांग की गई है। सामान्य आदमी पहले ही corona की वजह से आर्थिक संकट में आ गया है, उस पर अतिरिक्त करों का बोझ लादना कहाँ तक न्याय संगत है? इस हालत को देखते हुए लगाए गए टैक्स कम करना ही समय की पुकार है। इस साल सन 2020 से 21 में घर टैक्स नगर पालिका प्रशासन ने 50 प्रतिशत तक कम किए जाने की मांग करते हुए आम आदमी को राहत देने की मांग की गई है। इस समय मनसे जिला उपाध्यक्ष अमोल बोरकर, जिला सचिव सुनील भोते, शेतकरी सेना जिलाध्यक्ष किशोर सांभारे, दिव्यांग सेना जिलाध्यक्ष मारुति महाकालकर, मनसे शहर अध्यक्ष राजू सिन्हा, बच्चू कलोड़े इत्यादि पदाधिकारी उपस्थित थे। BCN news के लिए हिंगनघाट से रवि येनोरकर की रिपोर्ट।